हेले अब्रिबडी, टुडे वी आर गुएंग टू लार्न अबाउट डेली की जिस सेंटेंस आप इस तरीकी की सेंटेंस डेली बोलते होंगे हम आम तोड सकते हैं हम कंप्यूटर चला सकते हैं वै डाक्टर बन सकता है रमेज अंग्रेजी सीख सकता है हम टॉपी जी सकते हैं आखिर इन सारे सेंटेंस में हम योगता, एबिलिटी, शमता, कैपेसिटी, दक्षता, एफिसेंसी की ही बात करते हैं यही इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि ये सेंटेंस बनते कैसे हैं पहली बार आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सस्क्राइब करना न भूले अगर एक परसेंट भी सीखा है तो लाइक करना न भूले तो चलो इस वीडियो के स्टार्ट करते हैं इन सारे सेंटेंस को बनाने के लिए मोडाल सकेन का यूज करना पड़ेगा जिसका मतलब होता है सकता है सकती है सकते हैं सकता हूँ इसके लिए structure फॉलाव करना पड़ेगा subject plus can plus verb का first form प्लस ऑपज़ेट एक बहुल देख लीजे subject plus can plus verb का first form प्लस ऑपज़ेक्ट कुछ एकजामपल है मैं तेज दोर सकता हूं नहां पर मैं subject है उसके बाद can का use करेंगे जिसका मतलब होता है सकता हूँ उसके बाद word का first form दौणने के लिए run फिर fast I can run fast मैं चांद में जा सकता हूँ मैं subject है उसके बाद can use करेंगे जिसका मतलब सकता हूँ होता है फिर जाने को go कहते है जो word का first form है to the moon I can go to the moon, मैं कक्षा में प्रथम आ सकता हूं, I can get first in class, मैं तुम्हें थपड मार सकता हूं I subject है, उसके बाद can का use करेंगे, जिसका मतलब सकता हूं होता है, फिर थपड मारना को slap कहते हैं, जो वर्व का first form है और तुम्हें के लिए use किया गया है, I can slap you, इस तरीके से बहुत सारी sentence है, जो आप देख लीजिए, हम आम तोड सकते हैं, we can pluck mango, तोडने को pluck कहते हैं, we can pluck mango, हम computer चला सकते हैं, we can run the computer, हम नदी में तैर सकते हैं, we can swim in the river, हम English बोल सकते हैं, we can speak English, वह doctor बन सकता है, he can be a doctor, बनने के sense में हम become का use करते हैं, become का short form भी होता है, तो हम पढ़ेंगे, he can be a doctor, वह टेज बाइक चला सकता है, he can ride a bike fast, वह स्वाधिष्ट भोजन बना सकती है, C can cook delicious food, वह अपने गुस्षे पर काबू रख सकती है, C can control her angry, वह आग्याकारी बन सकती है, C can be obedient, रमेश अंग्रेजी सीख सकता है, रमेश चाबी से ताला खोल सकती है, प्रिया चाबी से ताला खोल सकती है, हम ट्राफी जीश सकते हैं, we can win the trophy, हम कटिन परिस्वम से अंग्रेजी सीख सकते है, we can learn English by hard work, I hope इस तरीके से आप बहुत सारी sentence बना पाएंगे, और डेली लैट में यूज़ कर पाएंगे,